नमस्कार न्यूस बॉल इंडिया देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सुमनबाल खबर श्रावस्ती जनपत से है जहां जिलादिकारी नेहा परकाश ने विकास कंड हरी हर पुरानी के प्राथमिक विद्याले टंडवा और बनकटवा प्राथमिक विद्याले बंदरहा छत्ते सड़ी और इसके साथ ही प्राथमिक विद्याले कुननबुर नोशरहा का ताबर तोड निरिक्षण किया है बता दे आपको कि जिलादिकारी ने विद्याले में अधियापकों की उपस्तिती और नामकरण के आपेक्ष छात्र छात्राओं की उपस्तिती की जाज कर प्रधाना ध्यापक को निर्देश दिया कि पंजेकरित छात्र छात्राओं की शत परतीशयत उपस्तिती सुनिश्चित कराये जिलादिकारी ने विद्याले में इसवे गुरु की भूमिका में आकर गडित के भी ब्लैक बोर्ड पर हल किये और छात्र छात्राओं से भी हल करवाया जुलादिकारी ने बच्चों से उनके विश्य से संबधित प्रिशन भी पूछे हैं और जिस पर सही जवाब दिये जाने पर छात्र छात्राओं को चौकलेट और बिस्किट भी दिया गया है उनकी निर्देशित किया गया है कि विद्याले कैंपस, क्लास्रूम और सोचाले आदी की नियमित सफाई जो है वो सुनिश्चित कराई जाए और साथ ही जुरादिकारी ने बीएसे से लेकर खंड शिक्षादिकारियों तक निमित विद्यालों का निरिक्षन कर सभी उन्होंने कहा है कि समय समय पर विद्यालों का आक्स्मिक निरिक्षन किया जाए यदि निरिक्षन के दोरान विद्यालों में कोई कमी मिली तो संबंधित विद्यालों के प्रधाना ध्यापक से लेकर खंड शिक्षादिकारी पर भी कारवाई की जाएगी और इसी खबर पर हमारे साथ इश्रावस्तिज हैं हमारे सहीयोगी सुर्य परकार शुकला हमारे साथ जुड़ चुके हैं सुर्य जिलादिकारी की ताबर तोड़ कारवाई की गई है जिलादिकारी नहाँ परकार शुकलाई और यहां परकार शुकलाई पर पर शुकलिट दे पर पुरूर के बहुत बारी की से और अगमपरिता किसे परकार की किस तरीके से बच्छों को सिचा दिया जा रहा है देफ़कों की दार रहे यह वह नोंने बहुत गंविकता से ल्फिया जाने जो से सवाल ऐसी ह। अधर इसमें कमी की बात करें तो किस तरह की विद्धयाले में इनहीं पाई जाती है रही है नोंसे रएक हमाटेस धीजम नोंहें भात धाया चालिए होए लौक ऐसके अन्ट मत Bürज्धि कर पकाय घाघिए हमाटै। और भी तमाम सारी चीजे के बिद्धियारे परिश्व कर दिख कर दो बहरी निजर बना हुए और लगातार बढ़ाए बया बुद्धियारे बहरी निजर बनाया हुए अगला की कारवाई भी कि जा रही है। आजम खान की पतनी तंजीम फातिमाक ने ही अपने मतदिकार प्रयोग किया है लेकिन उनको जिस तरह से परिशान किया जा रहा है उन्होंने पुरिस परिशासन पर भी गंभी रारोप लगाये हैं लोगों को वोटिंग करने से रोका जा रहा है रामपुर नगर सीट की मतदान केंदर पर मुसलिम महिलाओं को मतदान नहीं करने दिया जा रहा है तो आपको बता दे रामपुर से खबर है जहां पर बड़ा आरोप लगाया गया है बताते चले कि आजम खान की पतनी तंजीन फातिमा ने अपने मतदिकार प्रयोग किया है लेकिन उनके जिस तरह से परिशान किया जा रहा है उनका लगातार आरोप है कि परिशान किया जा रहा है उन्हें पुलिस परिशासन पर भी गंभीर आरोप लगाये है लोगों को वोटिंग कर दे से रोका जा रहा है ऐसा कहती हुए नजराई है रामपुर नगर सीट की मत प्रदान केंदर पर मुस्लिम महिलाओं को मद्दान नहीं करने दिया जा रहा है। पहुचने ही नहीं दे रहे हैं आप ये मद्दान इस्थल दिखाएं अपने चैनल पर कि क्या मौद्दान इस्थल पर यहीं रहता है। दिखी धाना छेतर का ये मामला बताया जा रहा है। जहां पर तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से महिला को पीटा जा रहा है। और बताया जा रहा है कि लाठी डंडों से महिला की पिटाई की गई है। जमीनी विवाद को लेकर ये पूरा मामला बताया जा रहा है। बतादे कि उन्नाव में जमीनी विवाद को लेकर ये मालपिट का मामला अब तेजी से वाइरल हो रहा है। जमीनी विवाद के चलते महिला की पिटाई की गई है। एक महिला को गिरा कर लाठी डंडों से पिटा गया है। बताते चले कि ये पूरा मामला जो है उन्नाव दही ठाना छेत्र के बताया जा रहा है। और इसी खबर पर हमारे साथ उन्नाव से संबाद आता महिला की पिटाई की जा रही है। जिसका वीडियो भी टेजी से वाइरल हो रहा है। पुरा मामला क्या है विस्तार से बताईए। जी बिल्कुल आपको बताता है उन्नाव के दही ठाना छेत्र के ये वीडियो है जहां एक महिला की पिटाई का वीडियो ये वाइरल हो रहा था बहुत तेजी से जिसको संग्यान में लेकर के जो पुलिस है वो हरकत में आई थी और इसमें लगातार जाच किये है कि किस तर कर ये पूरा जो मारपीट का मामला सामने आया है इसको लेकर अभी तक पुलिस परशासन तक इसकी कोई सूचना दी गई है जी बताते हैं कि ये जमीनी वीबाद जिसे चोटा जमीनी वीडाथ था जिसको चलते ये लामला थे तोने दो पच्छों में लगाई हुई थी उस तशाल से मौमन के लिभी खात जो के जो न चार लोग हुआ है उसके नहीं नचोAN वाधर सड़क पर इसकी जारा रही है पूरा मामला जो है वो जमीनी विवात का है सितार गंज में मोबाइल लूट के आरोप में पुलिस ने किशोर समय दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया है आरोपियों के कबजे से लूटा हुआ मोबाइल फोन भी बरामत कर लिया गया है और इतना ही नहीं बता दे आरोपियों के पास से बाइक भी बरामत की गई है कोतवाल बसंती आरे ने बताया है कि थाना नियूरिया पेली भीत निवासी कुबर सेन पुत्र बाबु राम का बाइक सवारों ने मुबाइल लूट लिया था और प्रकरण में ही तीन दिसंबर को अग्यात जपटा मारों के खिलाब मुकदमा दर्जकर आरोपितों की तलाश की गई आपको बता दे कि सिटकुल चौकी इंचार्ज चंदन सिंग बिस्ट सिपाही कमलनात गोस्वामी कपिल कुमार राजेंद्र गोस्वामी की टीम ने शक्ती फार्म पुल के पास से दो संदिक्तों को हिरासत में लिया तलाशी में शक्ती फार्म के ग्राम गुरू ग्राम निवासी आकाश मंडल पुत्र संजे मंडल उसके नावालिक साथी के कबजे से लूटा गया मुबाइल फोन भी बरामत कर लिया गया है कि दो लोग आये और मोटर्शाइकल से मेरी मुबाइल को चिन के लेगी शिटकूल छेत्री का है यह तो इसमें मुगत्मानिखाय तीन तारे को और इसमें टीम गच्छत की गई थी टीम में जो है चोटी प्रभारी जो है शिटकूल उसको चंदन विस्टे को भी लगा गया था दो तीन सपाई और लगाए तो कल इसको पकड़ लिया है इसमें दो पकड़ेगे हैं विद मुबाइल इनसे बरामत हो रखा है और मोटर्शाइकल भी इनसे हमने बरामत की है औ इसका नाम है आकास मंडल पोत्रे रंजय मंडल ये गुरुगराम नंबर दो सितार गंज का रहने वाला है इसकी खिलाब पहले भी सायद मुकदमा पंजिक्रत हो रहा है इसका पहले भी अबालिक है उसको पहले भी चोड़ी में गया है जेल और दुबारा भी पगड़ा ग के बाद उसका शव अंजान की टंकी में ही चुपाने की ब्लाइंड घटना का प्रदाफाश करते हुए पुलिस ने 48 घंटे के अंदर आरोपियों को धर दबोचा है और चानवीन में पता चला है कि एक नाबालिक सहीत तीन भाईयों और उनकी मात नहीं मिलकर उधार के पै है कि भगवानपुर में ठाने में कुछ दूरी पर ही चांद कलोनी में तीन मंजिला मकान के सिकंदर नामा की एक व्यक्ति ने किराई पर दिया हुआ था और इस विल्डिंग में सभी आसपास के फैक्टरी में काम करने वाले करमचारी थी और दो दिन पहले सिकंदर रात के समय बिल्डिंग में ही पहुंचा तो अंजान की टंकी में खून निकला और जिसके बात देखा कि टंकी खूलने पर उसके अंदर से एक किराईदार अंकित निवासी ग्राम चोठी कर खाना पोरी चोकी पावो तहसील पोरी जनपर पोरी गड़वाल का शव मिला था सीज़ टीवी कैमरे की फूटेज खंगालने के साथ ही पुलिस ने मुखबीर तंतर को अलट किया और साथ ही S.O.G. ने सर्विलांस प्रसहारा दिया इलेक्ट्रोनिक सर्विलांस के अधार पर मिले संदिक्त मुबाइल नंबरों की कुंडली खंगालने के बाद एक पुलिस टीम को तुरंत बुहन शहर के लिये रवाना किया गया था जिससे पता चला कि आरोपी घटना को अंजाम देने के पस्चाथ जैपुर ग्रेटर नोईडा गुलंद शहर गाजियाबाद अलग-अलग शहरों में ठैरे हुए हैं कालोनी भगवालपूर से सुष्णा ब्रावत्विती थानेकों की जो है एक टंकी में रखना हुआ है जो अनाच की टंकी में और वो किराये पर कुछ लोग रहते थे जो वहां से परार हैं तो पता चला कि जो लोग वहां किराये पर आ रहे थे वो गुलंद शहर के निवासी थे और उसके कुछ नंबर संदिक साथ हुए जिसके अदार पर टीमों को बेजा गया लेकिन वहां उप्रोप मकान जो उनका एड्रेस था वो पहले ही बेच के जा चुके थे अभी अब जो लिए तो वापस ना करना था जब गर पर आकर लगतार मांग रहा था एक राय हो को इसमें उसकी अध्या कर दी गई अध्या करने के बाद उसके शव को जो है कंटेनर वे चिपा दिया गया जिससे कि अगले दिन जब वहां से जाएं कबरा छोड़कर तो उसको कही बाड़ी को आगर डिस्पोस कर दें जिससे पता ना चले लेकिन उनकी यह जो शड़ियन था इसमें काम्याब नहीं उपाए और किसी कारणों से दो दिन तक शव जो है वहीं पर रह गया और जब वो गाड़ी से ले जाने लगे तो शव से जो ब्लेड और जो आनी सीचे आ स्वंबार को जोशी मठ मुख्य चोराहे पर स्थाने लोगों द्वारा इकठे होकर सरकाल का पुतला दहन कर सभी आरोपियों को फासी देने की मांग की और स्थाने लोगों का कहना है कि पहार का युवा रोजगार के लिए बहारे छेतरों में जाता है और वहां उनकी हत्य कर दी जाती है लेकिन लेचर कानून ववस्था के चलते हत्यारे खुले आम घूम रहे हैं जिससे सरकार के सिस्टम पर भी सवाल उठ रहे हैं स्थाने लोगों द्वारा आरोपियों को फासी देने की लगातार मांग की जा रही है तो जोड़ी में तो जोड़ी आपने की जाती है इसके साथ इसके भी हथया है इसके रुपचे लगाता है पहारी को बच्छों के खार जिसके बरबटा हो रही है इसके बच्छों के खार जाए पहारी को बच्छों के बरबटा हो रही है और इसके खबर पर हमारे साथ चमोली से हमारे सही होगी पुषकर सिंग नेगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं पुषकर विपिन रावत हत्या के बाद आक्रोश देखने को मिल रहा है बिल्कुल देखके समन पिछली बार जो है जनपर चमोली का रहने वाला ये बिपिन रावत ता जिसकी जो है बिपिन रावत है और अपनी रोजी रोटी के लिए नौकरी करने के लिए बिए बिए देखन गया था या या ऐसकी जाहती है तो जोसीमत बिलाके नहीं पूरे जनपर चमोली में बिए एक आखरो धो यह है यहापे जनपर को देखने को मिला है तो जनपार चमुली के बात हो तो तो बिपिन दावत जनपार चमुली का जोसी मर्ड विलॉग का रहने वाला था इसकी हत्या होगी इसको लेकर तुमाम सारे ताहिए आप जोसी मर्ड विलॉग की बात करें या जाट विलॉग की बात करें या जाट विलॉग की बात करें या सब्सक्राइब करें नारान बगार सब्सक्राइब करें लेकिन जिस तरह से जो मांग इन लोगों की है जो पहारी जो लोग होते हैं कि अब तक जो है है पहार के जो लोग होते हैं पहार के जो होता है वह फार रोग आन लोग है फार के जो लोग रोड़ करना पार उनके साथ अठान जाते हैं पुषकर शुक्रिया आपका शुक्रिया जुनने के लिए तो बेपिन रावत की हथ्या के बाद आकरोश आप तोर पर देखने को मिल रहा है कई लोगी कठा हुए है और पुतला जहन किया गया लक्षमिन जुला थाना पुलिस ने लूट की योजना बना कर छेतर में पहुँचे तीन बदमाशों को गिरफतार किया है जिनके कबजे से पांच जिंदा कार्थूस और तीन तमंचे पुलिस ने वरामत किये हैं आरोपियों को पुलिस ने मुकदमा दर्ज करने के बाद और नयायले में पेश किया है जहां कोट के आदेश पर पुलिस ने आरोपियों को जेल भेजा पहुचा दिया है आपको बदाते चले कि स्पी पोडी स्वेता चौबे ने अपराधी कवारदातों पर नकेल कसने के लिए रात को पहरा कड़ा करने के निर्देश पुलिस को दिये और इसी कड़ी में गष्ट के दौरान पुलिस ने संदिग्द रूप से घूम रहे तीन बदमाशों को गिरफतार करने में सफलता हासल की है और जिनकी पहचान परवीन पंकज और गौरव निवासी पलवल हरियाना के रूप में हुई है स्पी श्वेता चौबे ने बताया है कि लक्षमन जूला थाने के इंस्पेक्टर बिनोद गुसाई की ही पुछताच में आरोपियों को खुद बेरुसगार बताया बिरुसगारी की वज़ा से ही उन्होंने लूट की वयोजना बनाई मगर बारदात को अंजाम देने से पहले ही वो पकड़े गए परवीन के खिलाफ पलवल में डकेती और पंकज के खिलाफ गुरगाओं में हत्या के परियास का भी मुकदमा दर्ज है गौरब के अपराधी के तिहास की जानकारी भी पुलिस जुटा रही है स्स्पी श्वेता चौबे ने बारडाग से पहले आरोपियों के पकड़े जाने पर पुलिस टीम की पीठ थप थप आई है इसी के करम में कल देर राधरी लक्षमन जूला थाना छेत्र में इन तीन आभियुक्तों की गिरिफतारी की गई है तीनों पलवल हर्याना के रहने वाले हैं और इनके पूर्व में भी आपराधी कितिहास है जानकारी करके पता चला कि इन में से एक के खिलाफ 307 का मुकदमा पंजिकृत है हर्याना में और दूसरे के खिलाफ 25 आमस आट के तहत मुकदमा पंजिकृत है इन तीनों के पास से अवैद असला जिन्दा कार्थूज बरामद हुए है अभियोग जो है तीनों के खिलाफ 25 आ कि संजे शर्मा हमारे साथ जूड़ चुके हैं संजे पुलिस में लूट की योजना बना कर कई लोगों को गिरफतार किया है पूरा मामला क्या है विस्तार से बताईए यहां पर रख जेतर है और यहां पर बहुत लोग आते हैं और एज़ी इस सिदी में क्या है कि पुलिस लगासाल शर्मादिक लोगों पर नजर बनाया रखती है और जो एसे वी चौबे हैं उन्होंने इस बात पर विशेत तोर पर ध्यान दिया है कि जो अपना शेतर है उस तोर पुलिस की जाए और उस की चेकिए की जाए तर देश के बादे ने तोनों ने घाड़ी को रूगा गाड़ी में देखा की तो चैनल को छांतिक लोग तर विशेत की तो पुल्साच पास से त्यार मिले जिल्दा काफू से ले तो उनों ने उनका पुला इलात कर लिए तो अपरादी उन्से के लोग लेड़ी अपने आज आते हैं अपराद करका रखे थे यहां पुलिस ने जो अपराद होना था उसे पहले ही पुलिस ने उनको जरत होचा और वो जरत होचने में एक बड़ी वार्दात होने से बच गई हैसे में S.S.P. सौबे ने जो पुलिस पुलिस ने लूट की योजना बना कर इन आरोपियों को गिरफ्तार किया है तीन आरोपी पुलिस के गिरफ्त में बताए जा रहे हैं पेरी के यूनियन बैंक आफ इंडिया में लाखो रूपे के घोटाले के मामले में फरार चल रहे आरोपी इशोरब सुखी जा को पुलिस ने पंचकूला हरियाना से गिरफ्तार किया है आरोपी के कबजे से घोटाले में शामील लैप्टॉप मोबाइल बरामत कर लिया गया है आरोपी सट्ता खिराने का भी माहिर है उसके खिलाफ कैथर चंडिगर का सौली में सक्टे से समवंधित कई मुकदमे दर्ज है और इन मामलों में आरोपी जेल की हवा भी खा चुका है मामले का खुलासा टेहरी में एडिशन एस्पी विजेंद्र दतसो धोबाल में किया है उन्होंने बताया है कि 4 दिसंबर 2022 को यूनियन बैक और इंडिया के परवंध की तहरीर पर बैंक में करीब 85 लाग का घोटाले का मामला सामने आया था जिसके बाद पुलिस ने बैंक के ही दो करमचारियों पर मुकदमा दर्ज कर जाज शुरू की जाज के दोरान दोनों आरोपी करमचारियों को पुलिस ते गिरफतार कर लिया परताल में सौरव सुखीजा का नाम भी शामने जो है शामिल बताय जा रहा है और लंबे सम्मे से फरार चल रहा था पुलिस ने सौरव को पंचकुला हरियाना से गिरफतार किया है मामले में अभी विवेचना जारी है यदि घुटाले पे और लोगों के नाम भी शामने जो है शामिल होते हैं तो उनके खिलाब भी गिरफतारी की जाएगी खाते में लगबग 85 लाक रुपए डाले गए थे और यह ग्यांत हुआ है कि यह में हैं जो सटे में पैसा लगाते हैं तो हमारी टीम द्वारा सर्विलांस करके और फर्दर इंवेस्टिगेशन करने के बाद हरियानों में जाके इसके गिरफतारी की है और इसके पास से एक लैप्टॉप बरामद हुआ है और एक आईफोन बरामद हुआ है जिसमें बहुत सी डिटेल है यह आगे इंवेस्टिगेशन में हम देखेंगे कि इन डिटेल में हमें और क्या बिटा है संबल में मैंथा फॉर्म पर जीएस्टि का छापा पड़ा है जीएस्टि विभाग की छापा मारी कारवाई से हरकंप मच गया है कई थानों की पुलिस पोर्स के साथ जीएस्टि विभाग ने छापा मार कारवाई की है विभाग की कारवाई लगातार चारी है GST विभाग की कारवाई जेन मेंथा फॉर्म संचालकों में हरकम पमचा है ना खासा थाना छेतर के दीपा सराय में जारी है और GST विभाग की छापमारी कारवाई लगाता जारी है सत्पुतली राश्टिय राजमार्ग 534 सत्पुतली कलहड बैंक पर एक कार हाथसे का शिकार हुई है बताते चलें कि कुलहड बैंक के पास सडखाथा हुआ है कार अनियंतित होकर गहरी खाई में गिरी और कार में 6 व्यक्ति सवा थे जिसमें दो महिलाओं की मौके पर ही मौत हो गई है हाथसे में चार गंभी रूप से खायल हो गई है चोबठा खाल से शादी समारों में कट टावर आ रहे थे और पुलिस द्वारा रेस्क्यू कर खायलों को 108 की मदद से बेस होस्पिटल को टावर पहुचाये गया है 6 दिसमबर को लेकर पुलिस परिशासर नलट है बता दे कि अतिस अवेदन शील इलाके में पुलिस ने फ्लैग मार्च किया है शांती ववस्था बनाए रखने को पुलिस परिशासर ने फ्लैग मार्च किया है और 6 दिसमबर और नगर निकाय चुनाओ के मदे नजर सडक पर उतरी पुलिस है और सीयो सदर जितेंद्र कुमार सरगम के नजब में ही पुलिस पोर्स का फ्लैग मार्च सदर कोतवाली छेतर के चौधरी सराय पुलिस चौकी से आरे समाज रोड तक पुलिस ने फ्लैग मार्च किया तो संबल से आपको खबर बता रहे हैं जहां पर पुलिस परिशासन अलर्ट नज़र आ रहा है बता दें आपको कि 6 दिसंबर को लेकर पुलिस परिशासन आज अलर्ट पर हैं बताते चाने कि सुरक्षा ववस्था के पूरे इंतजाम किया गए हैं बता दें कि पुलिस परिशासन सब्वेदन शील इलाकों में पुलिस ने फ्लैग मार्च निकाला और शांती ववस्था बनाए रखने को पुलिस परिशासन ने फ्लैग मार्च निकाला है फिलालिस बुलेटिन में इतना ही खबरों का सिलसिला लगातार जारी है आप देखते रहिए News World India